मेरे दोस्तों अजीजों जीजस लिंक के सुनने वालों अपने आज के शो अच्छी और सची बातों के साथ आपके सामने हाजर है और आज का शो मेरा 111 शो है तो उदा करें कि इसी तरह चलता रहे काम गला काफी खराद है सर्दी बहुत है दो दिन से स्नो पड़ी है काफी और स्नो निकालता रहूं बात जाकर तो आज भी temperature बहुत ही लो था almost कह सकते हैं कि zero वाली बात थी तो इस वाज़ा से गला काफी खराद है लेकर अपने इस program को जारी और सारी तो मैंने रखना ही रखना है जब तक के खड़ा अच्छी से तो तांदरूस्ती अता करता रहेगा तो आज का शो मेरा कुछ इस तरह से है सची और अच्छी बातों के साथ कुछ अच्छी बातें सच्छी बातें और कुछ शायरी आज ज्यादा है तो आज की इस सारे शो को आप जरूर पसंद करेंगे थैंक यू शुक्रिया के कल का शो जो शांती नगर पर था आप लोगों ने काफी पसांद किया और पसांद करना चाहिए भी था क्योंकि वो एक बहुत बड़ा अलमनाक वाक्या हमारी मस्ही कौम के साथ था तो सबसे पहले तलाते कलामे पाक तो आज का एक जबूर एक सो चौती जबूर सिर्फ उसकी तीन आयात हैं सिर्फ मैं वो ही पड़ूँगा आय खदावन के बंदो आओ सब खदावन को मबारिक कहो और हम सब मिलकर खदावन को मबारिक कहें आय खदावन के बंदो आओ सब खदावन को मबारिक कहो तुम जो रात को खदावन के घर में खड़े रहते हो मक्दस की तरफ अपने हाथ अठाओ मक्दस की तरफ अपने हाथ अठाओ और खदावन को मंभारिक कहो खदावन जिसने आस्मान और जमीन को बनाया सहहून में से तुझे बरकत दे आमीन खदावन के पाक लाम के पड़े और सुने जाने पर ख़दामन अपनी बड़ी बरकत बक्षे आभी तो आज का शो शुरू काता हूँ जो शो 111 है तो सबसे पहले आज जो कुछ बाते हैं वो है शेरी मुगल आइस्ता चल जिन्दगी आइस्ता चल जिन्दगी क्योंकि जिन्दगी तेज चल रही है और बहुत सारे जो हम खाशे रखते हैं कि हम अपनी जिन्दगी में पूरी कर सकें तो इसलिए जिन्दगी से रिक्वेस्टी करते हैं कि जिन्दगी आइस्ता चल हम इन सब अपने कामों को जो के हमने करने हैं तेरे सामने दुआ करते हैं कि तुद्राजियमरत आकार हम इन सब कामों को पाय तकमील तक पुन चाले तो आश्ता चल जिंदगी आश्ता चल जिंदगी अभी कई कर्स चिकाना है अभी कुछ कर्स चिकाना है कुछ दर्द मताना बाकी है कुछ फर्ज नबाना बाकी है कुछ दर्द मताना बाकी है कुछ फर्ज नबाना बाकी है तो यही रिक्वेस्ट है शेरी मुगल ने बहुत अच्छी है जो पोस्ट है डाली कुछ दर्द मटाना बाकी है, कुछ फर्ज नबाना बाकी है, रफ्तार में तेरे चलने से कुछ रूट गए, रफ्तार में तेरे चलने से कुछ रूट गए, कुछ शूट गए, जाहर है, तेज चल रही है, तो बंदे नराज हो जाते हैं, यारा हस्ता चल, हमें भी साथ मल आ कुछ नराज हो जाते हैं को इस वद्धा से थरत्तार में तेरे चलने से कुछ रूट गए पस छूट गए नंगा ना बांती घी द्रवें दिल्टजाई करते हैं तुदा बादजी दराजी उमरत आ कर बहुत सारी चीज़ें हम जो नहीं कर सके या हम अपनी जिन्दगी में करना चाहते हैं हम उस मालक से उस खालक और मालक से दुआ करते हैं कि हमने कुछ करने का इस जिंदों की जमीन पर ठैरने कई कुछ और मुलत बे रूट को मनाना बाकी है रूत्तों को हंसाना बाकी है कुछ हस्रतें अभी हदूरी हैं कुछ काम भी और जरूरी है बहुत अच्छी बात अभी हम जो अपने दिल में हस्रतें खाशे रखते हैं जिंदगी से दरखास करते हैं कि थोड़ा ऐस्ता चल उन हस्रतों को पूरी कर लें और जो कुछ काम करने रह गए हैं उनको भी मौलत दे ताके वो भी हम अपनी जिन्गी में करके जाएं खाशें गट गई इस दिल में इनको दफनाना है खाशें जो दिल से गट गई हैं इनको दफनाना है आए जिन्गी आस्ता चल तो कुछ रिष्टे बन कर चूट गए कुछ जुड़ते चूट गए कुछ रिष्टे बन के चूट गए यह तो दुनियादारी है कुछ रिष्टे बनते रहते हैं चूटे रहते हैं चलती रहती है जिन्गी और इसी तरह रिष्टे और दोस्तियां तो जिन्गी के साथ साथ चलती रहती हैं इन टूटे चूटे रिष्टों के जखमों को मटा तो इन सासों पर हक है जिनका इनको समझाना बाकी है. अबी कई कर्च चिकाना बाकी है. तो इसके बाद उन्होंने एक और पोस्त बहुत अच्छी डाली जिस दिन हमने खुद को लोगों की जगा और लोगों को अपनी जगा रह कर सोचना शुरू कर दिया इस दिन यह एसास पैदा हो जाएगा कि हमारे रुवईये और लहजे में कितने तक्लीख में हैं पहर अगर हम इन चीजों को भूद सोचे कि हम जब किसी को तक्लीख दे रहे हैं किसी को बुरा सबसे हैं तो हम अपने आपको उस जगह पर रखके सोचें वो फेट चलेगा पटा चलेगा कि उन तकलीफ हमों कितनी कितनी मुश्कलात हैं कितना करब हैं तो बहुत अच्छी बार तुशीरी मुगल तो उसके बाद है खाना काबा मैंने इसका अन्वान रखा है खाना काबा अगर सतर साल तक खाना काबा को का तुआफ करके उसकी नेकियां माबाप माबाप के हदिया करते रहें तब आप पांसू के कत्रे का कत्रे का हलका साथ हलका नहीं कर सकते तो जो आपकी बश्ट सलुकी की वजह से आपके माबाप की आंका गिराता आप सत्तर बार भी काणा नए कापा का तौएफ करें वहां जाए हज करें या उम्रा करें लेकिन जो बश्ट सलुकी हमने या हम अपने माबाप से कर रहे हैं उसका एक कत्रे का भी हम पूरा हसाब नहीं देश सकते और वैसे भी उस हज का क्या फाइदा या सुम्रे का क्या फाइदा या क्रिश्चन लोग जैसे हैं वो बड़ी खाश रखते हैं इस्राइल जाने की रोंग जाने की पोप से मिलने की तो इन सारी चीजों का क्या फाइदा अगर हम अपने रिष्टेदारों और सबसे बाड़कर जन माबापने हमें जनम दिया जिनोंने यहां तक हमने पुंचा है अगर हम उनको खोश नहीं कर सकते तो यह सारी चीज़ें बेकार हैं बहुत अच्छा यह जो चीज़ें इसके बाद हैं मकाफाते अमल शेख अब्दर जिलानी तो यह दीन और दुनिया में अपनी पोस्ट में लिखा है जो रिष्टे तुम्हें तकलीफ दें इनसे दूरी इख्तियार कर लो बिलकुल जो रिष्टे आपको तकलीफ देते हैं आप क्यों इतनी परिशानी में रहते हैं थोड़ा पीछे हर जो अपना आपको भी जो आपकी टेंशन है वो कम हो जीगी वो खुद लाटाएंगे मगर इस वक जब तमारे दिल से उतर चुके होंगे जब वो लाट के आएंगे तो तमारे दिल से तो वो उतर चुके होंगे बिलकुल ठीक बात है क्योंकि वो तमारी कदर से नहीं पश्टाते पश्टावे से नहीं लोड़ते जिसकी जी हुई तकलीफ है तो आज तुम पिश्तावे में रोएंगे जिस तकलीर से आप उनकी वज़ा से रोए हो तो कल जब वो वापस आएंगे और आपके रवये भी बदल चुके होंगे तो वो बी और अपने उन रवये से रोएंगे इसके बाद जीम फे गोरी को कौन नहीं जानता अभी ज्यादा जो है गजले और नजने हैं शायरी है भी ज्यादा था तो जीम फे खौरी ने बड़ी छोटी बहर की बहुत ही चोटी बहर की नजन या गजल लिखी है हर कदम पे शिकस्त खाई है क्या बात है यह तो मेरे शिलिये शेर है जब मैफले काते थे गजले घाते थे तो कई लोग बैठे और कदम ते शिकस्त खाई है उमर भर की यहीं कमाई है बिलकुन यहीं कमाई है देवफाई देखी है लोगों के साथ प्यार करते करते ठंगे हैं देवफाई के सवा कुछ नहीं देखा और शिकस्त खाई है लेकर उस मालक का शुक्रिया क्या ने इतना मौका तो देता है कि हम किसे के लिए कुछ कर सके बहुत अच्छे गोरी तेरी दुनिया के हम असीर हुए इस असीरी में भी रहाई है तेरी दुनिया के असीर हुए इस असीरी में भी रहाई है बहुत अच्छे आज अपना लिया हमने तुम्हे आज अपना लिया हमने तुम्हे आज जिन्दगी पराई है बिल्कुल ठीक बात जब हम इसको शादी बिया की तरफ लेजे जब हम किसी को दे देते हैं तो अपनी जिन्दगी दिल और जान सब इसको दे देते हैं तो सायर है, जिन्डगी तो पर उस क्यों हो जाती है? तो आज, जिन्डगी, प्राही है गुरी साभ अगर मेरे को तुर्श dad अगर मेरे को तश्री में गलती हो तुलाफ़स ने तो स्वारी तु खुनारी हम तो रस्में औभा नभान आ सके हम तो रस्मे वफा नभा ना सके, तुमने रस्मे जफा नभाई है, क्या बात है, तुमने रस्मे जफा मगाई है, नभाई है, हम तो रस्मे वफा नभाई ना सके, हम अपने आप कोई जुर्म धाक्त रा रहे हैं कि हम तो वफा कारी दी सके, लेकर तुमने तो अपनी जो भी जो दुनियादारी है जो जफा करते हैं वो तुमने तो कर ली बहुत अच्छा तो रात में कैद है चरागे लो रात में चराग है सारी रात में कैद है चरागे लो रात के बात फिर रहा ही है क्या बात है रात के बात फिर अजादी मिल जाती है जाहर है रात तो एक किसम के आप बंद हो जाते हो अंदेरा हाथ तरफ किसी भी तरीके से शेर को ले लो तो मैं इतनी तफसीर में तो नहीं जाओंगा साधाल में कहूंगा कि रात एक किसम का इस कमरे में या इस घर में बंद हो जाते हैं जाहर है वो भी जरूरी है नीन पूरी करना भी जरूरी है सुबाट के नीन से रहाई मिलती है और उसके बाद फिर एक बार अजादी सारा दिन अजाद फिर शाम को घर फिर वो ही सब कुछ जिन्दगी तो यही है यही रात होती है दिन होता है तो जिन्दगी तमाम होती है य रात की खमाशी सुनो गौरी, रात की खमाशी सुनो गौरी, खमाशी में भी एक दोहाई है, बिलकुल खमाशी में भी एक दोहाई है, अब बिलकुल पर सकून होते हैं, खमाशी होती है, तो फिर आप खुदा से इस तरह भी ले जो, दन्यावी तरह पर ले जो, तो फिर आप तनहाई में बहुत कच शिकून में बहुत कच सोचते हैं तो तनहाई में भी एक रहाई है, हर कदम पे शिकस्त खाई है उमर भर की यही कमाई है तो आज एक बहुत सीनेर शाय साज यूसप प्रवास साब को अपने शो का हिशा बनाया है मैंने पहले भी एक बार उनकी कताब को पड़ा है फिर आने माले जिनों में काफी जो भी जैसे रोजे शुरू हो रहे हैं तो जाहर उनकी कताब में काफी चीज़ें होंगी तो रोजे पे काफी कोछ लोग लिखेंगे तो उनके दो शेर, बहुत खुबसूरत शेर दुनिया वाले दहर की इस बेताबी में ऐसे भी तो दिल का बोज अतारा है घर की तनहाई से दिल गबराया जब मैंने अक्सर तेरा नाम पका रहा है यह उपर लेजें कि जब भी हम तनहाँ होते हैं जैसे भी गोरी का शेर एक पड़ा तो जब हम तनहाँ होते हैं हम अपने मालक को याद करते हैं जो कुछ हुआ हम पर बीता या हमने घलतियां की हम उसके पास हम उसका नाम पकाते हैं उसका नाम लेते हैं तो सर यूसफ अगर तो गलती गुस्ता की हो तो वाफी तो गजल यूसफ प्रवाज साब की सर यूसफ प्रवाज साब की ए गजल मैंने खाल दो ते तीन गजली उनकी महने लिए है एक एक लमहा अब खिल्वत में डस्ता है जो मी तनहाई वाली बात ही आगी एक एक लमहा अब खिल्वत में डस्ता है तनहाई में अब रहना मुश्कल है यह बहुत अगर मैं इसको अपने उमर जैसे लोगों से यह हम से जो बहुत उमर रसीदा है तो पाकिस्तान में भी लेकिन वहां महाल फरक है यहां बहुत फरक है अकेले अकेले आदमी घरों में बैठे होते हैं तो तनहाई फिर वह जो उनको बुजारना मुश्कल ही होती है जब तक भी राने जिन्दों कुछ जुमीन पर रखना है इस तनहाई को बरदाश्टों करना है हल्की हल्की जो सहरा में खुनकी है पास प्रोस हमारे के बादल बरसा है मुझसे अक्सर दिल की बाते करता है मुझसे दिल की अक्सर बाते करता है ये हमजाद मेरे अंदर जो रहता है ये हमजाद जो मेरे अंदर रहता है ये तरहाई में मेरे साथ बाते करता है फिस सारी बाजी सारा याद आता है जो कुछ गुजरा है हमजाद वो हमसे बातें करता है अपने मतलब की ताबीर के खाहें हैं क्या बात है अपने मतलब की ताबीर के खाहें हैं आग का अपना अपना सपना है जो भी हम सपना देखते हैं हम से बाट के कहते हैं हमारे हक में ही बात हो, जो देखा है, वो दा रहें करे, ऐसा कुछ ना हो, तो हम तिर अपने हक की सोचते हैं, के हमारे हक में ही तावीर जो है, वो सबने तो सब देखते हैं, हम भी देखते हैं, सुबह उटके हमने दूसरे को बताते हैं, के खुदा खैर करे, हमने ये सपना तो अच्छी तबीर हो, तुदा कोई बुरा बत्त ना लाए, चोहराहे के अंदर आकार ठैर गया है, इन रिष्टों में निया काउन सा रिष्टा है? जोहराहे में आकार ठैर गया है, इन रिष्टों में कौन सा रिष्टा है? आप बहुत बड़े हजूब बेखड़े हैं, पता नहीं मैं गलत ना हूँ, तो आप देखे के इन रिष्टों में कौन सा रिष्टा, अच्छा रिष्टा है, ये कौन सा रिष्टा है, जिसको हमने बभाना है अजब हैं इंसानों की मंदी भी जो मिलता है एक से बेतर मिलता है क्या बात बहुत अच्छा साथ जी जो मिलता है सबकिंगे कि अपना काम नकालता है चला जाता है और हम देखते जा रहे जाते हैं इस इनसानों की मंदी》 में क्या कैचीज अंपड़ी हुई है तो बहुत अच्छे इनसानों की मंदी नूर-e-क-अफ्ला- हर जनम को पहला है लमहों के संग सूरज आगे बढ़ता है लमहों के आगे सूरज आगे बढ़ता है सूरज आइस्ता आइस्ता बढ़ता रहता है जो कुछ भी उसका सिलसला है जो दुनियादारी का नजाम ने वो तो चलता है रहता है नील बता ऐसा भी कोई दर्या है जो दखन से उत्तर को बैता है जो दखन से उत्तर को बैता है दर्या है नील से बात कर रहे हैं को ऐसा कोई दर्या है जो दखन से उत्तर को बैता है पंजाबी में दखन उत्तर ये जैसे मश्रिक मगरब तो यह सारे नाम है, प्यार की अपनी शक्ती का इजाज है, देखने, देखते अंगारों पे इश्क चलता है, क्या बात? जूटा इश्क नहीं, आज काल का जो इश्क है, जो इश्क था, हकीकी इश्क है, वो सच्चे अंगारों पर भी चल जाता है, बहुत अच्छे सर्यूसफ प्रवास साथ, उसके बाद, उनकी एक और गजल, इश्क चूने लगा, इंतहा क्या करूँ, बात सुनता नहीं, दिल, रबा क्या करूँ, क्या बात? दिल तो सुनता ही नहीं, क्या करे, हम तो फिर अपने ज्यादा, हम जो हैं, वो दिल की सुनते हैं, अलागे उसकी सुननी चाहिए, तो इसलिए युसाफ साब ने कहा है, प्रवाद साब ने, क्या करूँ, पहली पूजा से यूँ दिल शुकस्ता हुआ, पहली पूजा से दिल यू सिकस्ता हुआ, हाथ उठते नहीं, अब दुआ क्या करो, हाथ उठते नहीं, क्योंकि दिल नहीं मानता, कि आथ ठाएं अपने रब की तरफ, अपने मालक की तरफ, दिल नहीं मानता, तो फिर प्रवास साब कह रहे हैं, हाथ उठते नहीं, अब दु क्वां किया करूं बंद बस्ति के गलियों के दरबंद है राष्टे बंद है गैरी दीवारों से इल्ट जा क्या करूं पर अब कुह सुनता ही सारी मैंने पहले रिक्वास्ट की थी कि दलग काफी खराब है इसको बसंदी बहुत ज्यादा है जिन्दगी तुझ से वबस्त की है बड़ी सारी वक्त के साथ मिट जाते हैं नक्ष भी वक्त के साथ मिट जाते हैं नक्ष भी उड़ गया है रंग तस्वीरों का दिल को वक्त के साथ साथ हर चीज नक्ष्जों है मिठ जाते हैं कब जानी थी अब क्या ला शुन की जवानी में थे तो वक्त के साथ साथ दो टस्वीरों का रंग भी उड़ जाता है एे थीक इपर जाते हैं बहुत सारी चीज़ें जिन्दगी में जो आपने देखी होती है, एक वक्त आ जाता है कि दिल बुच जाता है, तो उन्होंने मेरा ख्याल मैं अपना तश्री करता हूँ, उन्होंने क्या लिख का है, तो वक्त के साथ साथ दिल बुचता जाता है, कमजोर हो जाता है, तस्वीरों का रंग बदलना श वबस्तगी है बड़ी, जिन्दगी तुझसे वबस्तगी है बड़ी, तेरी दुनिया से जुदा होकर क्या करते हैं, जिन्दगी से जुदा तो नहीं हो सकते, वो तो जैसी है, चलाना हैं, गुजारा करना हैं, गुजारनी हैं, तो मेरे हमरा परिशान है सारा जहां, मेरे जैसे लोग हैं वो सारी परिशान है मेरे मेरे हमरा परिशान है सारा जहां नफरतों की जलती हवा क्या करूं बहुत अच्छे सर जी नफरतों की जलती है हवा क्या करूं देखे तजर्बे की बात है सर यूसफ प्रवास सब बहुत सीनियर शायद बहुत तजर्बाकार तो उन जो आम आदमी है वो भी बहुत सारी चीजों को देख रहा है कि मुहबतों का दौर जो था वो कम हो गया खतम होने वाला ही है तकरीबन तो नफरते नफरते हो गई आपकर बत्सलूकियां बत्सलूकियां हो गई है तेरे दहर से निकलू या अंदर रहू तेरे दहर से निकलू या अंदर रहू अब परिशान हूँ अब परिशान हूँ या बावफा क्या करूँ बहुत अच्छा यू ना कदगन लगा मेरे जजबात पर यू ना कदगन लगा मेरे जजबात पर जात अपनी के अंदर बता क्या करों तो बहुत खुबसूरत उनका कलाम आज काफी कोशिश करूँगा कि जैसे जैसे अच्छी चीजें घर कलाम तो सारा रोज आता उनका सारी यूसफ प्रवास का रोज शायरी आती है उनकी पंजाबी भी लेक रहे हैं आज काल इश्क छूने लगा इंतहा क्या करूँ बात सुनता नहीं दिल रबा क्या करूँ तो इसके बाद अजवल अधीम साथ छोटी बहर की बहुत उपसूरत उनकाल चीज मैंने देखी और मैंने इनको शामल किया वो शहरतो कापा वो शहरतो कापा सो चुका है बस शाम का साया जाकता है वो शहरतो कापा सो चुका बस शाम का साया जाकता है दिल की जमीन तो खुश किसी है क्या बात है दिल की जमीन तो खुश किसी है और आंच से पानी बहा है जब दिल की जमीन खुश को भी है प्रदास्किया चागे हैं बहुत को बदल चुका है तो आंसु भी पानी जो आंखों से वो आंसु बेह रहा है और शाह की गेती रोशनी पर और शाह की गेती रोशनी पर तेखाब किसी का आग गिरा है पान जहां पर रुक गये थे रास्ता भी वहां से चल पड़ा है जहां पर रोक थे रास्ता वहीं से चल पड़ा है आगे अपनी मंजल की तरफ बहुत अच्छा अधीम साथ तो है रात अधीम धलने वाली रात अधीम धलने वाली रात दिवार के पीछे दिन खड़ा है जाहरा जब सूरज वोजल हो जाता है पीछे चला जाता है तो उसके बाद वही उन्होंने लिखा है कि दिवार के पीछे दिन खड़ा है उसके बाद जब फिर सूरज दिवार से निकलता है फिर सुबह हो जाती है वह इंड चाना शिरु करते हैं फिर जिन्दी रमादमा हो जाती है बहुत अच्छा वो शेर तो कब का सो कुछिकाहाही बस शाम का साय जाता है शाम वा जना है शेहर सो चुका है तो शाम का शाय जागेगा उसके बाद सेमस ez वारस गेल शाहले बहुत अच्छा लिखें वह किसे ना किसी कि लिखते ही रहते बहें और आज काल के महाल पर और जो मेरे शो में बहुत अच्छी तरह वो चामियाभी से शामल हो जाते हैं वो लिखते हैं कभी रिष्टे बचाने की खातर जुगना पड़ता है रिष्टे बचाने की खातर जुकना पड़ता है कभी कौल नभाने की खातर जुकना पड़ता है बादे नभाने की खातर हम जुकते जुक जाते हैं सचे बादे जो हैं आज कल के जूटे बाद वाली बात नहीं है तो प्यार की खातर, मुहब्बत की खातर, सचाय की खातर हमें जुक जाना है जमाने के रुवाज अब कितने बदल गए बिलकुल पहले सारी उसर परवाज की यही बाते हैं गोरी की भी यही बाते हैं इधर अधीम साब के यही गिले शिक्वे हैं तो जमाने के रुवाज अपने अब कितने बदल गए अपनों को मनाने की खातर, जुकना पड़ता है जो अच्छा इंसान है, वो जुक जाता है मैं महनी करता है कि हलात खराब ना हो, वो जुक जाता है कि खुदा के बास्ते चलो शौरी माफी जो कोई है वो जुकना पड़ता है अपनों को मनाने के लिए जो रूट चाते हैं अपने तो आज-कल तो आमसी बात है मैं ना मनूं की बात तो आमसी है ऐसे रूट जाते है फिर बड़ा फखर समझते हैं कि गिल साथ ने आकर माफी मा कुछ My battery Lica Keena जो पाकस्तानी स्राइसात पर मैं समझता ह own लिखे उन्होंने अब ऐसे लीडर क्यों यह ख और नहीं आते ऑप ऐसे लीडर क्यों नहीं आते रोटी कपना मकान को नहीं दला वह ठktशने मारत 위해 कपला वाञदाव मकान का उसको तो लटका दिया वह आप लीडर आ रहे हैं वहलों तो आपनी रोटी की बात करते हैं अब भी र्प लीडरों की बचात हुई है फाव का लीडर क्यों नहीं लाते हिसना यह अप सुचेंगे ե्ष bro तोड़ा मिल गया है वो खापी लिया उसके पीछे चले गए चाहे वो जूटा है सचे के पीछे तो कभी भी नहीं जाते हम हमारी कुछ तरभियत ही ऐसी है कि हम जूटों के पीछे जाते हैं बड़ती हुई महगाई के दौर में लोड़ शेडिंग से मलक को बचाते क्यों नह मतलब अपनी अपनी पड़ीग इतने सहलों से लोग कितने अजाब में मुखनी बड़ गया है तो कितना अजाब होगा कि साओं में गहास मिखत वह जाती है गाप फिलोड़ शेडिंग और ह्गरणी ओं में जब जूख लुखक होती है तो वो बिजूजी चली जाती तो इन ये हराम की खाते हैं, अवाम को ये हलाल ही खलाते, विकोद तो हराम खाई रहे हैं, जो अवाम को तो हलाल खलाते, ताकि उनके जिस्मों में हलाल जाए, हलाल खून जाए, वो भी हराम की खाखा के हराम तो नना बन जाएं, जैसे के जो स्यासदान आजकल बन रहे हैं, क्रॉप्शन भी यहां फैली हुई है, सारी मिलाजबतों का यहां फ़कदान बहुत है, उसमें भी कोई राब ना थे, कि जो लोग भूके मार रहे हैं, जिनके पास जाब नहीं है, में में लोग मस्टर डिग्रियां करके बिचारे पी एन लग रहे हैं, जड़ू दे रहे हैं, क्या कुछ नहीं कर रहे हैं, मुझदूरियां कर रहे हैं, तो जिन लोगों को मलाजमत की जुरूरत है, वो क्यों नहीं देते, क्रॉप्शन भी यहाँ फैली हुई है, क्रॉप्शन को ही थोड़ा काम करते, कैसे काम करेंगे, जो लीडर ही क्रप्षन कर रहे हैं, तो क्रॉप्शन कैसे काम होगी, आप देखी रहें क्या हाल है कि मानता ही नहीं कोई भी मैंने corruption की है या मैंने मुलक को लूटा है ना अदालतों को मानते हैं ना किसी ओर बात को मानते हैं तो अमीदیں सबकी ڈूबी हुई है अमीदیں सबकी ڈूबी हुई है रोक दोखे अमीद ही बढ़ाते दोके रोकते और अमीद बढ़ जाती रोक दोके अमीद ही बढ़ाते कैसे अमीद बढ़ाते जब कि उनको अपनी अपनी आपड़ी हुई है नफसा नफसी है वो तो आपने अपनी समार सकते पाकसान के सबसे बड़े लीडर क्या है नवाज श्रीफ उनकी फिर भी बले-बले हैं करॉप्षन के नंबर वन लीडर है पीरो हैं तो हमारा भी अपना बहुत सारा अकसूर है कि हम फिर उने को लाएंगे जब वक्त आएगा अगलेक्षिन आएगे फिर वोट उने को जाएंगे अब ऐसे लीडर क्यों नहीं आते रोटी कपड़ा मकान गरीबों को दलाते बहुत अच्छा गिल साथ बहुत अच्छा आपने लिखाए एरक गिल साथ यू ऐसे में है इसके बाद बहुत दो खुब्सूर अश्य बाबा नजमी ने सारे शो का मैं ने चोड़ कहता हूं उन्हें लिखा अपने अपने जोर वखाले जावन गे अपने अपने जोर वखाले जावन गे एक दुझे दे चोर वखाले जावन गे क्या बात है जो उपर गिल साथ ने लिखा है वो पंजाबी जी ने दो शेरांचे आ गया है अपने अपने जोर वखाले जावन गे एक दुझे दे चोर बखाले जावन गे जहान उते रंग जहां जहां उते जहां उते जहां उते जहां उते जंग इस सतर साला का जिन्ना उते सारी जिन्ना उते इस रंग इस सतर साला दा जंग लगा है वो किस तरा हटेगा बताए हटाने की कोशिश करेंगे तो जंग लगेगा नि तो वो तो समंदर में गिर गया हुए चीज़ा जो जंग लगता ही जाएगा लगता ही जाएगा तो ऐसे हमारी स्यासत है उसको जंग लगता ही जा रहा है करके नवे नखोर वक्ता आएगा तो फिर नवे नखोर करके जंग लटशेगा सतर सालादा सही कुछ लीदर लेकर आएगा बहुत अच्छे बाबा नजमी तो उसके बाद एक समन रशीद साब ने छोटी से बहुत अच्छी बात लिकी है दूसरों में खामिया तब नकले जब आप अपनी गॉजात में मॉकंबल हो भू भी मैं परकस्तान की स्यास्थर की तरफ ले जाता हूँ कि हम दूसरी लीडर इम्रान खान, नुवाई श्रीफ वैसे, नुवाई श्रीफ इम्रान खान ऐसे, जड़दारी वाश्री पैसे अलागे सब चोर है वो हम अपनी खामियां क्यों नहीं नकालते हैं हम दूसरों की खामियां देखते हैं तो इस वज़ा से हम अपनी आंखच दीन नहीं देखते दूसरे एक हमें छोटा सा तिनका भी नजर आ जाता है और पंजाबी ची कहीं देने ना कि अपनी मंजी था ले असी डांग नहीं बेर दे के साड़ी मंजी था ले की हो गया असी दूसरे नू स्वार दे रहें ने ते खुदा आपको बरकर दे आज का शो कुछ लंबा ज़रूर हो है लेकिन सच्छी और अच्छी बातों की वज़ा से के जाहर है जितनी अच्छी और सची बाते थी तो मेरा फिर दिल करता है कि बोलता जाओं आपके सामने ये सारी बाते जो वह पूरी करके हटूं तो ख़दा आप सब को वरकर दे अपनी फार्दतों पना में रखें गाड़ ब्लेस पाकस्तान गाड़ ब्लेस जीजस लिं कि अविंग तीव अमीन